Okay so hello everyone, welcome back. Time हो रहा है यहाँ पर छः बज चुके हैं, डेट है हमारी ट्वेल्थ ऑफ अक्टूबर एंड आज हमारी ALGO TRADING का डे ट्वेंटी सेवन है और आज हमने Profit Booked किया है। लेट्स सी, देखते हैं किसमें कितना Profit हुआ। एग्रेसिव में ट्रेलिंग ऐसा लगा था वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड का Profit है, पैसिव में भी ट्रेलिंग लगा है फाइव थाउजेंड एट हंड्रेड का Profit है। पोजिशनल में काउंटर नंबर सेवेंटी फोर एंड सेवेंटी फाइव दोनों में Profit Booked किया है हमने। And B N L C positional counter number thirty three and thirty four दोनों में Profit है। And B N F directional continuously sixth day है हमारा, तो यू कैन क्लियरली सी कि डायरेक्शनल स्ट्रेटेजी इतना ईजी नहीं होती है ट्रेड करना। यहाँ पर नो डाउट कि यहाँ पर रिटर्न्स बहुत ज़बरदस्त मिलते हैं डायरेक्शनल स्ट्रेटेजी में, हाई रिस्क हाई रिवॉर्ड यहाँ पर रहता है, ठीक है। रिटर्न्स भी ज़बरदस्त होते हैं यहाँ पर, अगर इनको सिस्टमेटिकली डिसिप्लिन के साथ फॉलो करें तो काफ़ी अच्छे रिटर्न्स यहाँ पर ये हमें जनरेट करके देती हैं। लेकिन जो रास्ता है जिस पे हमें चलकर जाना है डायरेक्शनल का, वो टफ पड़ता है। वो टफ इसलिए पड़ता है क्योंकि हमें ड्रॉ डाउन फेज जो है वो देखना पड़ेगा और ड्रॉ डाउन फेज थोड़ा सा हाई होता है as compare to NonDirectionalTrading. अब जैसे कि अभी करंटली हमारा ऑलरेडी six point five four percent का ड्रॉ डाउन ऑलरेडी चल रहा है इस वाली स्ट्रेटजी में, राइट। सो इतना ईजी नहीं होता है ये पाथ, ये रास्ता किसी के भी लिए। एक कोई बिगिनर है कोई मार्केट में, अगर वो डायरेक्शनल के साथ अगर ट्रेड करता है तो, और स्टार्टिंग में अगर मार्केट ऐसे लॉसेस देना स्टार्ट करे तो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा किसी भी बिगिनर के लिए उन लॉसेस को बियर करना। ये तभी हो सकता है जब आपके पास ऑलरेडी Profit में बफर रखा हो, तो आपके लिए थोड़ा सा ईजी हो जाता है उस सिचुएशन को हैंडल करना, राइट। सो, uh, मैंने आपको थोड़ा सा ज्ञान अभी बांटा है और अभी हम देखते हैं uh, हमारा ब्रोकर में अगर हम देखें तो एज यूजुअल ओवरनाइट पोजीशन है। अच्छा, थोड़ा सा यहाँ पर चेंजेस है कैपिटल में। uh, कल नाइन्टी लैक्स नाइन्टी थाउजेंड था, आज eighty two lakhs fifty thousand है। उसका रीज़न है पोजिशनल अर्नर को हमने ओवरनाइट काउंटर को रिड्यूस किया है, फाइव फाइव लोट से रिड्यूस करके थ्री लोट हमने डिप्लॉय किया है ओवरनाइट के लिए, क्योंकि आज हमारा इवेंट है यूएस में, एफ ओ एम सी का कोई मीटिंग है, कोई मीटिंग है आज, तो उसकी वजह से हमने थोड़ा सा वो इवेंट है तो उसकी वजह से थोड़ी सी वॉलेटिलिटी हो सकती है, ओवरनाइट कुछ भी गैप अप गैप डाउन हो सकता है, तो हमने पोजीशन साइज़ को थोड़ा सा यहाँ पर रिड्यूस किया है। सो ये मैंने आपको बता दिया है, ये भी मेंशन कर दिया मैंने। और ओवरनाइट पोजीशन से यहाँ पर पी एन एल आप चेक कर सकते हो और फाइनल बुक्ड पी एन एल आज का मैं आपको बता देता हूँ। एक्सेल में मैंने इसको अपडेट कर लिया। ये आज की date twelfth of October and आज का Profit है ट्वेंटी थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड का हमारा Profit है आज का फाइनल बुक्ड Profit. एंड इसी के साथ हमारा ओवरऑल पी एन एल इस वाले अकाउंट में आ चुका है one lakh thirty eight thousand eight hundred पर।
पीएनएल चार्ट आप देख सकते हो धीरे धीरे जैसा कि मैंने आपको बताया हम क्लाइंबिंग कर रहे हैं, ऊपर की तरफ हम आ रहे हैं धीरे धीरे। एंड आई होप कि यहाँ से हमें डाउन साइड की तरफ कोई डिप देखने को नहीं मिले, यहाँ से हम ऊपर ही जाएं। एंड uh, आज वेडनेसडे था और कल हमारी एक्सपायरी है, सो आई होप कि uh, कल की एक्सपायरी अगर हमारे अच्छी जाती है तो काफ़ी अच्छा हमारे लिए रहेगा। बाकी ओवरऑल सारी strategies के परफॉर्मेंस हम देखें तो आप देख सकते हो दोनों डायरेक्शनल स्ट्रेटजी में हमारा स्टॉप लॉस लगा है एंड बाकी सारी नॉन डायरेक्शनल आज भी हमारी ग्रीन में यहाँ पर क्लोज हुई है। और इसी के साथ एक और चीज़ जैसा कि हमारा जो B N L C positional है, strategy of the month till now running with 8.40% profit on monthly basis. अभी तक अक्टूबर मंथ में 8.40% का Profit जनरेट करके दिया है B N L C positional में। एक लाख दस हज़ार का कैपिटल यहाँ पर रिक्वायर होता है एक लोट के लिए, और अमाउंट वाइज देखें हम एक लाख दस हज़ार की कैपिटल पे इसने नौ हज़ार दो सौ चालीस रुपये का Profit यहाँ पर जनरेट करके दिया है अभी तक अक्टूबर मंथ में। तो ज़रूर आप इसको देखें। और ये हमारी आई गेस एक लाख दस हज़ार का इसमें कैपिटल रिक्वायरमेंट है, बाकी में थोड़ा सा ज़्यादा रहता है, तो अगर किसी के पास एक लाख दस हज़ार बीस हज़ार है तो डेफिनेटली इस स्ट्रेटजी को वो रन कर सकते हैं, राइट। एंड हमारा जो Algo Edge Capital का प्रीफर्ड कॉम्बो है तीन strategies का, पैसिव, एग्रेसिव एवं पोजिशनल, इसका आज का Profit हमारा हुआ है zero point three three percent का यहाँ पर। तो आज के Profit को इंक्लूड करने के बाद two point three one percent का हमारा ओवरऑल Profit हो चुका है अक्टूबर मंथ में अभी तक कॉम्बो का, ठीक है। और बाकी की भी परफॉर्मेंस आप देख सकते हो, ये शीट का मैं लिंक डाल दूंगा, तो किसी को इन डेप्थ चेक करना है तो ये शीट पे आप इसको आप चेक कर सकते हो। मैं एक एक चीज़ एक्सप्लेन करूंगा तो वीडियो थोड़ा सा यहाँ पर लंबा हो जाएगा, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिया है अक्टूबर मंथ का इसका परफॉर्मेंस। एंड चार्ट को हम थोड़ा सा समझ लेते हैं यहाँ पर। तो आज भी मार्केट साढ़े पाँच सौ पॉइंट की रेंज में था एंड कल की तरह सेम आज भी दो बजे के आसपास तक मार्केट रेंज बाउंड ही था, और उसके बाद दो बजे के दो बजे के अराउंड एक पचास में यहाँ पर ब्रेकआउट आया एंड उस ब्रेकआउट के बाद इसने ढाई सौ तीन सौ पॉइंट का यहाँ पर रेंज बनाया था। सो कल का जस्ट अपोजिट आज हुआ है, कल ब्रेक डाउन हुआ था, आज ब्रेकआउट हुआ है। एंड आज भी कल की तरह, कल तो हमें Profit थोड़ा ठीक हुआ था, आज हमारा Profit रिड्यूस हो गया क्योंकि ये वन साइड मूव ये आया था, तो तब तक हमारे जैसे ये मूवमेंट आई उसके बाद हमारे ट्रेलिंग एसएल स्टार्ट होना चालू हो गए थे, तो उसकी वजह से हमारा Profit रिड्यूस हुआ, वरना मॉर्निंग में हमारा Profit ऑलमोस्ट 0.85 से 0.91% के आसपास आज भी हम चल रहे थे। But again trailing SL is also necessary, क्योंकि वो हमें जैसे कि अगर हम ट्रेलिंग एसएल को ऐसे देखें तो देखो लॉसेस से तो बेटर है कि हम चाहे कोस्ट टू कोस्ट निकलें या थोड़ा बहुत Profit लेके निकले, वो बेटर है loss से तो एटलीस्ट। तो ट्रेलिंग एसएल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो कभी-कभी वो थोड़ा सा हमें दर्द लगता है, ऐसा फील होता है कि अरे नहीं होना चाहिए सिस्टम में, बट ठीक है, ये ज़रूरी है। ओके, सो इसी के साथ आज के वीडियो को हम करते हैं फिनिश यहीं पर और मिलेंगे कल के वीडियो में। वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you so much, मिलते हैं कल के वीडियो में।